हाईलो फ्रेंड्स आपका और फिल्क माचल में स्वागत है और आज हम लोग भर्टीकल स्रेक्शन का ट्रेसिंग करने वाले हैं तो देखेंगे कि यहाँ पर पिक्चोटीट के यूग पर यानि कि पिक्चोटीट के गर्दन पर आपको चार वायर का क्रेक्शन किया गया है त तो पिक्चोटीट के साइड के तरप का जो तार होता है वो भर्टीकल का होता है तो इसको हम लोग पचास सोर्ज की फ्रिक्वेंसी देते हैं तो टीवी के स्क्रीन पर प्राप्त होने वाला जो प्रकास बिंदु होता है वो लामभाई के दिसा में फैलने का काम करता है और पाल से जो चार तार आते हैं तो उसमें यहां हम लोग देखेंगे कि यहां जो दो स्टेंड होते हैं जिनके बीश दूरी सबसे ज़्यादा होती है तो वह जेंटल जाते हैं या टर्मिनल मने जाते हैं और जहां दो स्टेंड़ों के दूरी कम होती है उसको हम लोग भर्टीकल का इस्टेंड मांते हैं तो एक टर्मिनल को 50-60 की फ्रिक्वेंसी देते हैं और दूसरा जो टर्मिनल होता है वो एक केपिसिटर के दोबरा और रजिस्टेंस के दोबरा निगेटिव लाइन में अर्थ होता है तो जब डिफलेक्श यहां पर होरुजेंटल डिफलेक्शन ये कॉइल का ताव झुड़ा जाता है और होरुजेंटल डिफलेक्शन ये कॉइल को 15-60 की फ्रिक्वेंसी देते हैं तो वह जो है चोडाई के दिशा में फ्यलाने का काम करता है तो आज हम लोग वर्टीकल सेक्षन के बारे में जान इस IC के अंदर ही vertical oscillator section बना होता है और इस IC के pin number 16 से 50-60 का frequency निकलता है तो यह IC जो है यह अपने pin number 16 जो है इसका pin number 16 होता है तो इसके pin number 16 से 50-60 का frequency आउट होता है निकलता है तो 50-60 का frequency तभी निकलता है जब यह IC तब यह IC को काम करने के लिए supply देते हैं तो IC के pin नमर 47 को 5 volt की supply देते हैं तो 5 volt की supply कहा से देते हैं तो इसको 5 volt की supply देने के लिए देखेगे कि यहाँ पर stand by जो है आपका circuit बना हुआ है और इस stand by circuit में देखेंगे कि यहाँ पर एक regulator transistor 8V का लगा होता है और एक regulator transistor यहां लगा होता है जो कि 5V का लगा होता है तो 5V के regulator transistor के emitter से जो 5V आउट होता है वही 5V ले करके इस IC के pin number 47 को देते हैं और जब 47 को supply देते हैं तब ही इस IC के अंदर बना हुआ vertical oscillator section काम करता है और IC के pin number 16 से आपका क्या होता है तो 50-60 प्र frequency आउट होता है निकलता है तो अभी हम लोग multimeter के द्वारा यहां चेक करेंगे और चेक करके देखेंगे कि क्या जो है 5V की supply इस IC के pin number 47 को प्राप्त हो रही है कि नहीं हो रही है तो यहां देखेंगे कि यह जो है 5V regulator transistor है और 5V regulator transistor का यह जो है emitter है emitter से लगभग देख रहे हैं और यही supply को ले करके कहां देते है तो इस IC के pin number 47 को देते हैं तो हम लोग पहले ही जाना चुके हैं कि इस IC में एक तरफ 32 पीनों होते है यहां से गिनों के गिनों के गिंती सुरू करते हैं तो तो यहां से जब गिंती सूरी करेंगे तो यहां से ले करके अंत में चले जाएंगे तो 32 नमबर पी तो 32 के बाद यहां हो जाएगा 33, 34, 35, 36, 37, 39, 44, 41, 42, 43, 44, 45, 46 और यह 47, 47 नमबर जो पीन है इस पर हम लोग को चेक करना है कि 5 भूल्ट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है वो 5 भूल्ट कहां से निकलता है तो अभी हम लोग थोड़ा दर पहले मिला है कि इस रेगुलेटर जो टाइंशर होता है जो एस्ट्रेंड बाई से लागा होता है वहां से 5 भूल्ट आउट होता है तो भाईए यह पीन नमबर 47 है 47 पर हम लोग भूल्ट की जाज कर रहे हैं तो देख रहे हैं कि लग भाग है 4.9 भूल्ट यानि कि लग भाग 5 भूल्ट की सप्लाई प्राप्त है हो रही है तो यहां पर जब तक सप्लाई प्राप्त आपको नहीं होगी तब तब इस आईसी के अंदर बना होगा भर्टिकल उसलेटर सक्सन काम नहीं करेगा और आईसी के पिन नमबर 16 से निकलने वाला पचास ओल्ट के जो फ्रिक्वेंसी होता है वो आउट नहीं होगा तो पचास ओल्ट का फ्रिक्वेंसी तब ही आउट होता है जब इसके पिन नमबर 47 को पूजेटिव सप्लाई देते हैं अब हमको क्या जानना है कि IC के output pin output pin पर हम लोग voltage की जाज करते हैं तो देखिए कि यहाँ से जब गिंती सुरू करेंगे यहाँ से तो यहाँ पर pin नमबर एक स्टार्ट होता है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, एकारा 11 के बाद 12, 13, 14, 15, 16, पर हमको voltage मिलने चाहिए लगभग पांच, भोल्ट यानि कि लगभग पांच से थोड़ा सा कम voltage तो देखने हैं कि यहाँ से थोड़ा सा कम voltage प्रापत हो लिए तो यहाँ पर IC के pin नमबर 16 से जो है flyback pulse से related pin होता है तो अगर IC के pin नमबर 15 से लगा हुगा केपे सीटर अगर faulty हो जाएगा, खराब हो जाएगा तो इस IC के अंदर का oscillator section जो होता है, वो काम करना बन कर देगा उस सिस्तिती में आपको 50 होड़ का signal यहाँ से आउट नहीं होगा तो क्या होगा, कि आपका TV के screen पर H-Line का fault हो सकता है तो IC के pin नमबर 16 से निकलने वाला 50 होड़ का signal जो निकलता है यह signal कहाँ दिया जाता है, तो यहाँ से निकलने वाला signal जो 50 होड़ का signal आउट होता है उस signal को ले करके deflection yoke coil को देते है लेकिन deflection yoke coil को जो signal दिया जाता है, वो काफि सकती साली देना होता है जबकि IC के pin नमबर 16 से निकलने वाला signal जो होता है, वो काफि कमजोर होता है तो यहाँ से IC के pin नमबर 16 से निकलने वाला signal जो काफि कमजोर होता है उसको amplify करने के लिए उसको मजबूत करने के लिए क्या किया जाता है कि आगी चलकर के vertical output में एक IC लगा जाता है यहाँ पर देखेगा कि एक IC लगा होता है जिसका नंबर होता है 7040 7040 जो 40 जो IC होता है यहाँ पर IC का pin नंबर 1 यहाँ से start होता है यहां सा IC का पी नमबर एक रिस्टाट होता है यहां IC का पी नमबर एक और यहां पर दो तो यहां देखेंगे कि यहां IC का पी नमबर यहां एक रिस्टाट होगा एक इसके बाद यहां दो फिर यहां तीन फिर यहां चार फिर यहां पाँच फिर यहां अच्छे और यहां पर साथ कुलमिलागर के इस ISC में साथ पिन निकलिए होते हैं, तो जब component side के तरफ से देखिएगा, तो आपका जो IC होता है, वो आपको लगभग इस प्रकार गपना हुआ होगा, तो इस प्रकार का जो IC जो आपका बना हुआ होगा जो की component side के तरफ सापको दिखाई देगा तो इस IC में यहाँ सपी नबर एक श्टार्ट होता है IC के लिखवे भाग को सामने है और लेक को जब आपको अपने तरफ करके देखिएगा या नीचे के side में करके देखिएगा तो यहाँ सपी नबर एक श्टार्ट होता है इसका बद पीछे वाला 2 फिर आगे वाला 3 फिर पीछे वाला 4 फिर आगे वाला 5 फिर पीछे वाला 6 और फिर आगे वाला 7 पुल मिला करके इसमें 7 पी निकले होगे तो यही IC जो है क्या होता है कि यहाँ पर फिर राता है लगा हुआ होता है तो इस IC में यहाँ सपी नबर एक श्टार्ट होगा एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ कुल मिला कर इसमें 7 पीन बना होते हैं तो किसी भी IC को पर्यूब करते समय या IC से समंधित related fault को repairing करते समय हम लोग मुक्रिब से 4 बातों पर ध्यान देते हैं पहला यह कि IC का input pin कौन है क्योंकि IC के input pin में ही कमजोर signal दिया जाता है और दूसरा यह कि IC का output pin कौन है यानि कि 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 पीन से सकती साली signal आउट होगा और तीसरा यह कि IC का positive pin कौन है और चौथा यह कि IC का negative pin कौन है तो इस IC में आपको जानना यह है कि IC का input pin एक होता है हम लोग अभी थोड़ा दर पहले मिला है कि यहाँ पर IC का pin नमबर एके start होता है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और यह साथ है तो यहाँ पर जो IC का pin नमबर जो एक होता है यह एक देखेंगे, IC का pin नमबर है कि एक क्यों में 50 ओर की frequency देते हैं कहाँ से? तो अभी थोड़ा दर पहले मिला है हम लोग कि IC, यह जो microprocessor IC है इसके pin नमबर 60 से 50 ओर का frequency आउट होता है 50 ओर का frequency निकलता है और resistance के दोरा यही frequency, 50 ओर का frequency कहाँ से निकला? तो IC का pin नमबर 60 से निकला कब निकलेगा आज frequency? जब IC उक्के रहेगा, IC सही होगा तब और यह component भी खराब हो जाएगा तो frequency निकलना बन हो जाएगा या आपको IC खराब हो जाएगा या IC का pin नमबर 47 को supply नहीं मिलेगा तो उस इस्तिती में भी आपका pin नमबर 60 से 50 ओर की frequency आउट नहीं होगा तो 50 ओर का frequency जो निकलता है यहाँ से IC का pin नमबर 60 से वो कमजोर होता है, वो signal यहाँ से ले करके ऐसे होते हुए, ऐसे होते हुए यहाँ से एक jumper के दोबारा क्या होता है कि frequency जो है यहाँ से यहाँ चलाता है और ऐसे होते हुए, यह line को पकड़े हुए यहाँ से frequency फिर एक jumper के दोबारा चला जाता है IC के pin नमबर 1 में IC के pin नमबर 1 में कमजोर frequency देते हैं कहाँ से दिये, तो IC के pin नमबर solar से निकला signal, frequency निकला और वो frequency चोगी बहुत कमजोर है कमजोर होता है, यहां से एक resistance के दोबारा ऐसे होते हुए इस line को पकड़े हुए, यहां से एक jumper के दोबारा सीधे चला जाता है, कहां पर फिर एक jumper के दोबार IC के पी नबर 1 को देती है frequency क्यों? क्योंकि signal बहुत कमजोर था, इसलिए amplify करने के लिए यहां पर IC लगा गया है एक में दिये frequency, जब एक में दिये तो पूरा सकती साली frequency इस IC के पी नबर 5 से out होता है, इस IC के पी नबर 5 से frequency का होता है, तो out होता है, तो यह मिलाएंगा यहां पर, यह IC के पी नबर 1, यह 2, यह 3, यह 4, और यह 5, पाँच से निकलने वाला frequency सीध है, यहां चलाता है और यहां से यहां आप देखिएगा कि एक jumper लगा होता है, और jumper के दोबारा यही frequency कहां देते हैं, तो deflection, vertical deflection, यह QL के एक सीरे को frequency देते हैं, 50-60 frequency देते हैं, सक्तिसाली frequency देते हैं, तो वो frequency कहां से निकला सक्तिसाली frequency, तो IC के pin नबर, एक में आने वाला कमजोर frequency, जो कि इस IC के दोबारा मजबूत किया जाता है, सक्तिसाली किया जाता है, और मजबूत होने के बाद यही frequency चला जाता है, इस deflection yoke coil को, और deflection yoke coil का दूसरे terminal को क्या किया जाता है, कि देखिएगा कि दूसरा terminal जो है, एक capacitor के दुबरा और एक resistance के दुबरा निगेटिव लाइन से अर्थ होता है, तो यह deflection yoke coil का दूसरा terminal जो तर्मिनल देख रहे हैं, कि ऐसे होते हुए यहाँ होता है, यहाँ से यहाँ एक capacitor लगा होता है, 1000MFD, 25 या 35 volt capacitor लगा होता है, और capacitor के दुबरा यही जो है, यह टर्मिनल जो है, एक यहाँ से हाँ capacitor के दुबरा और फिर एक यहाँ से यहाँ एक resistance के दुबरा निगेटिव लाइन में अर्थ होता है, कौन? तो deflection equal का दूसरा टर्मिनल, एक टर्मिनल को तो frequency दिए, कहां से दिए, तो इस IC के पी नवर 5 से निकलने वाला frequency दिए, आज जब के deflection equal का दूसरा टर्मिनल क्या होता है, तो एक यहाँ से यहाँ एक capacitor के दुबरा और एक resistance के दुबरा निगेटिव लाइन में अर्थ किया जाता है, इसके बाद इस IC में यह जानना है हमको कि इसका positive pin है और negative pin के बारे में जानना है, तो इस IC को काम करने के लिए, तो इस IC को काम करने के लिए, तो सप्लाई जो है, कहां देते हैं, तो देखिए यह power supply है, power supply के output से भी भीन माने के supply आउट होते है, जिसमें vertical section को काम करने के लिए, यहां से यहां 24 volt की supply आउट होती है, तो आईए, multimeter के दुवारा हम लग चेक कर रहा है, कि यहां पर जो है 24 volt लग भग मिलना चाहिए, power supply से, यहां से यहां एक diode के दुवारा देखेंगे, कि यहां पर 200 volt करें में फिट कर रहते हैं, और देख रहा है कि यहां पर हमको लग भग 24 volt की supply मिलनी चाहिए, 24 से थोड़ा से जदा है, 24 से लगा 27 volt के supply मिलनी चाहिए आपर, तो यहां पर देख रहे हैं कि 24 से थोड़ा से ज़्यादा supply है, तो यह supply power supply से आउट हुआ, और यही supply देखिएगा, कि यहां से यहां एक resistance के दुवारा यही supply यहां यहां पहुचता है, और यही supply को ऐसे होते हुए, ऐसे होते हुए, यही supply ले जाकर कहां देते हैं, तो इस IC के pin नमबर 2 को देते हैं, क्योंकि इस IC का positive pin 2 होता है, first positive pin 2, और second positive pin pin नमबर 6 होता है, तो 2 को supply लगभग 24 volt मिलना चाहिए, वो कहां से मिला, तो power supply से निकलने वाला 24 volt की supply, एक यहां से हां resistance के दौरा, यहां आता है, यहां पर एक capacitor लगा होता है, उस 24 volt के supply को filtration करने के लिए, उस volt को इस्तिर रखने के लिए, और यहां से होते हुए, यही supply कहां देते हैं, तो IC के pin नमबर 2 को देते हैं, तो इस प्रकार से 2 को मिला supply 24 volt, और साथ ही साथ है, IC के pin नमबर 6 को चला जाता है, तो फर्स पोजोटी pin दो, और सेकेंड पोजोटी pin छोग होता है, छोग को supply कहां से मिला, तो यह 24 volt के line से, दो पर मिलने वाला 24 volt का supply के line से, एक diode लगाते हैं, और diode के दोबारा यही supply pin नमबर 6 को दिया जाता है, तो अगर 6 पर supply, अगर 2 पर supply मिले, 6 पर supply नहीं मिले, तो यहां से लगा हुआ diode की कराबी होगी, तो इस प्रकार से, यह IC का pin नमबर 1, 2, 2 के बारे में समझ गए, कि 2 को 24 volt की supply देते हैं, इस के बाद यह 3, इस के बाद यह 4, यह 5, पाँच के बारे में समझ हैं, कि 5 आटपुट होता है, सक्टिसाली फ्रिक्वंची आट होता है, और 6 के बारे में समझ गे 6 पर supply नमबर 4 होता है, तो यहां से देखेंगे कि यह IC का पी नमबर एक है, एक के बाद यह दो, दो के बाद यह तीन, तीन के बाद यह चार, चार पर किसी भी प्रकार का भोल्ट नहीं मिलना चाहिए, यानि कि जीरो भोल्ट, क्योंकि चार जो है लंबियूम चोड़ी पुट्टी से जुड़ा होत है और निगेटीव लाइन में जब आप मल्टिमिल्टर के जो हैं लोग जुड़े हुए और लाल तार को भी निगेटीव में रखेगा तो कोई प्रकार रखाट नहीं बतलाएगा, तो पी नमबर चार पर किसी प्रकार का भोल्ट प्राप्त को नहीं होनी चाहिए, तो चा कहां से मिलता है तब power supply से निकलने वाला 40 volt की supply ऐसे होता हुए दो को देते हैं इसके बाद 3 के बारे में जानना है 3 जो होता है वो vertical blanking pins होता है IC का pin number 3 यह 1, 2, 3 3 जो होता है वो vertical blanking pins से related pin होता है IC के pin number 3 देखेंगे कि ऐसे होते हुए ऐसे होते हुए ऐसे होते हुए यहां आता है यहां से यहां एक capacitor लगा होता है IC के pin number 3 के साथ एक capacitor second positive line के साथ लगा होता है second positive line में हम जानते हैं कि एक diode के दोबार 24 volt के लाइन से एक diode के दोबार IC के pin number 6 को सब्लाई देते हैं तो 6 जो second positive pin होता है और IC के pin number 3 के साथ है, यहाँ पर एक capacitor लगा होता है, और pin number 3 पर लगभग जो है, 1.5 volt की supply, जो कि IC के अंदर से ही आपको क्या होती है, तो प्राप्त होती है, और यहाँ पर उस supply को filtration करने के लिए, सुधर रखने के लिए, supply जो है, up-down नहीं हो, voltage घटे बड़े नहीं, तो उसक का pin number 3 होता है, वो vertical blanking से related pin होता है, अगर इस से सम्मंधित कोई पूर्जय खराब हो जाएगे, यानि कि pin number 3 से लगा हो यह capacitor खराब हो जाएगा, या इस capacitor से related, यह diode का अगर value change हो जाएगा, तो उस स्थिति में क्या होगा, कि आपके television के screen पर जब चीतर प्राप्त होंगे, त प्राप्त होगा, इसके बाद 3 के बाद 4 जानगा है, कि 4 जो है negative pin होता है, इसके बाद 5, 5 output होता है, और 5 से related कुछ पूर्जय लगे होते हैं, 5 से अब देखिएगा, कि 5 ऐसे होता है, यहाँ है, 5 और pin number 1 के साथ है, एक capacitor लगा होता है, 5 और 1 के साथ, जो कि IC के input और output के लगने का काम करता है, तो IC के pin number 3 और 5 के साथ लगा हुआ यह capacitor, तो IC के pin number 5 से अगर frequency ज़्यादा निकला की कौम निकला, इसकी सूचना, एक capacitor के दोबार IC के pin number 1 को जाता है, तो यह IC के pin number 5 और 1 के साथ लगा हुआ, output और input के साथ लगा हुआ यह capacitor जो है, आपको लगा है जात और एक resistance निगेटिव लाइन में जुड़ा होता है, जो कि IC के pin number 5 से निकलने वाला frequency के लेवल को सही रखने के काम करता है, कौन, तो यहाँ से है capacitor और एक resistance जो है, निगेटिव लाइन से जुड़े होते हैं, लगे होते हैं, जो कि IC के pin number 5 से निकलने वाला सकतिसाली frequency के पोजेटिव लाइन से लगा होता है, और एक resistance पोजेटिव लाइन से लगा होता है, आप देखिए कि लंबियूम चोड़ी पोटी से यहाँ से है एक resistance के दवारा, pin number 7 से एक resistance लगा होगा निगेटिव लाइन से, और एक resistance लगा होता है, पोजेटिव लाइन से, तो देखिएगा कि यहाँ 8 भोल्ट का लाइन है, लगभग यहाँ पर 8 भोल्ट हमको प्राप्त चाहिए, अगर 3.5 भोल्ट के supply प्राप्त नहीं हो, तो उस स्थिति में आपको यहाँ तो निगेटिव लाइन से, जो है आपको 8 भोल्ट से, 8 भोल्ट के लाइन से लगा हुआ यह resistance की खराबी होगी, अगर supply यहाँ पर प्राप्त नहीं हो तब, और उस supply को filter रखने के गटेगा, फिर गटेगा, फिर गटेगा, फिर गटेगा, अपने आप जो है, originally जो है, दिर दिरे जो है, चितर का लंगाई आपको बढ़ते चला जाएगा, फिर भाण जाएगा, फिर अपने आप बढ़ाएगा, इस प्रकार से यह xi Southern हो गया, और इसकी अलावे, पिन नम confined 7 के साथ यहाँ पर perseverance लगा होता है यहाँ पर voltage अगर आपका P number 7 का voltage बढ़ जाता है तो यह negative line से लगा हुआ पुर्जी की खराबी होगी यानिकि resistance की खराबी होगी अगर voltage अगर घड़ जाए तो आपको Jोब P number I.C. का P number 7 के साथ लगा हुआ positive line से resistance की खराबी होगी अगर resistance कराब हो जाएगा तो यहां का voltage घट जाएगा और अगर यह resistance कराब हो जाएगा तो voltage बढ़ जाएगा तो यहां पर लगभग साढ़े तीन भोल्ट की supply यानि कि 3.5 भोल्ट की supply हमको मिलनी चाहिए जो कि दो रजिस्टेंस के द्वारा दिया जाता है और अगर यहां का सप्लाई अगर फॉल्ट हो जाएगा तो CCT में भी आपका जो है H-Line का फॉल्ट उत्पन होगा और क्या जन्ना है कि IC के PIN नंबर 5 से निकलने वाला सकती 16 सिगनल क्या होता है कि एक जंपर के दवारा default को चला जाता है और default की ऑका जो दूसरा जो टर्मिनल होता है वो ऐसे होते हुए थो जो तर्मिनल होता है वो अभी हम लोग थोड़ा दर पहले मिला है कि EPCITER के दवारा और एक RESISTANCE के दवारा negative लैंग में अर्थ होता है और क्या जानना है कि यहाँ पर कुछ component लगे होते है IC के input और output से related कुछ component लगे होते है जिनका BCS महत्व होता है और जिनके faulty हो जाने से यहाँ से लगे होते हैं IC के input और output के साथ तोओ अब थोड़ादर मैंoll हम लाइगे हम लोग कि IC का input और output से related है यहाँ पर कुछ component लगे हुए है जिनके faulty हो जाने से या तो H line का fault होगा या non-linear picture प्राप्त होगा या असमान ने picture प्राप्त होगा चितर का आपका चेहरा लंबा हो जाएगा पैर छोटा हो जाएगा या पैर लंबा हो जाएगा और चेहरा जो है आपका जो है जो face होगा वो काफी छोटा नजर आएगा तो ये input और output से related कुछ यहाँ पर component लगे हुए हैं जिनके faulty होने से इस परकार का fault होते हैं तो आईए इसको पॉले मिलाते हैं लोग तो अब देखेंगे कि IC के pin नबर 5 से frequency out होता है आप 5 से निकलने वाला frequency deflection yoke coil को चला जाता है और deflection yoke coil का दूसरा सीरा एक resistance के दवारा अभी थोड़ा दर पाले मिला है कि capacitor के दवारा और एक resistance के दवारा negative line में अर्थ होता है और IC क्या सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसके बारे में क्या है कि हम लोग पहले ही जानते हैं कि IC का positive pin की ठीक आधी supply IC के output पर मिलना चाहिए IC का positive pin कौन होता है तो अभी थोड़ा दर पहले हम लोग मिला है कि IC का positive pin दो होता है और एक 6 होता है दो पर supply कहा से प्राप्त होती है तो दो पर supply power supply से निकलने वाला supply एक resistance के दोबारा बहुत ही low value का resistance लगा होता है कम मान का resistance लगा होता है जो कि फ्यूज के तरह काम करता है अगर IC में कई sorting हो जाती है जो resistance आपका कट जाता है और इस प्रकार से यहां से निकलने वाला supply 2 को देते है और फिर एक diode के दोबारा supply 6 को देते है तो 2 और 6 पर जितनी supply प्राप्त हो उसकी ठीक आधी supply IC का output पर हमको मिलना चाहिए कॉब है जब IC सही हो तॉब तो देखिए IC के पी नमबर 2 पोचे कर रहा है कि 24 से कुछ ज़्यादा बोल्ट है यह पी नमबर 6 है यह 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 6 पर भी देख रहे है कि 24 से कुछ ज़्यादा है तो 2 और 6 की ठीक आधी supply IC के output pin पर जेक करना output pin किसे करते है जहां सकती 30 इना निकलता है तो कौन होता है output pin तो pin नमबर 5 होता है तो देखे यह 5 है 5 पर हमको 12 से कुछ और देक मिलना चाहिए क्यों? क्योंकि IC के pin नमबर 2 और 6 पर देख रहे है कि जो है supply क्या है तो 24 से कुछ ज़्यादा है अगर positive pin पर जितना भोल्ट मिले उसकी ठीक आधी supply IC के output pin पर check करना होता है तो 12 से कुछ ज़्यादा प्राप्त हो रहे है और यही भोल्ट आप देखेंगे कि ऐसे होते हुए यहाँ से यहाँ आना चाहिए अगर यहाँ मिले यहाँ नहीं मिले तो यह jumper की खराबी होगी या उसका तार तूट गया होगा तो यहाँ पर भोल्ट आपको प्राप्त होगा लेकिन यहाँ पर भोल्ट प्राप्त नहीं होगा और यहाँ पर जो भोल्ट मिल जाए तो यही भोल्ट आप देखिएगा कि ऐसे होते हुए ऐसे होते हुए यहां मिलना चाहिए लेकिन यहां भोल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि केपेसीटर से भोल्ट DC भोल्ट पास नहीं करता है तो यहां पर भोल्ट मिलेगा लेकिन यहां पर भोल्ट नहीं मिलेगा क्यों? क्योंकि केपेसीटर से DC भोल्ट पास नहीं करता है केपेसीटर के वल एसी भोल्ट को ही जानी देता है अगर यहां पर भोल्ट मिले और यहां भी भोल्ट मिले तो समझे कि केपेसीटर आपका सोट कर गया है केपिसिटर के दोनों टर्मिनल आपस में अंदर अंदर सट गए है तो भोल्ट यहां मिले यहां नहीं मिलना चाहिए या अगर केपिसिटर खराब नहीं होगा अब फिर भी यहाँ पर भी भोल्ट मिले यहाँ पर भी भोल्ट मिले तो यह समझे कि यह है निगेटिव लाइन से लगा हुगा रजिस्टेंस अगर ओपन हो जाएगा र्जिस्टियंस अगर खराब हो जएगा तो उसी स्तिती में आपको esse capacitor फर वोल्ट मिलेगा और esse capacitor पर भोल्ट मिलेगा This capacitor जो है अंदर अंदर चार्ज हो जाएगा और यहां भी भोल्ट आपको मिलना कर लिए तो अगर इस पर भोल्ट मिले यहां नहीं मिलना चाहिए अगर यहां मिले और यहां नहीं मिले तो ठीक है अगर यहां मिले और यहां भी मिले तो समझे क्या तो केपसिटर के खराबी है या इस नेगेटिव लाइन से लगा हुआ रजिस्टेंस के खराबी होगी और यह केपिसिटर लगा हूँ इसका पोजियेटिव है टर्मिनल है का कनिक्शन है इस IC के इन्पूट से होता है इसके पोजियेटिव टर्मिनल का कनिक्शन जो है यानि कि जो है डिफलेक्शन ये क्वाइल का दूसरा जो सीरा होता है जो कि हम लोग जानते है कि दूसरा सीरा से पर वोल्ट मिलता है हमको कातना तो जितना वोल्ट जो है पाला टर्मिनल पर मिलेगा उतना ही वोल्ट दूसरा टर्मिनल पर मिलेगा होते हुए ऐसे होते हुए भोल्टेज के रूप में इसकी सूचना ऐसे होते हुए भोल्टेज के रूप में यहां आती है और यहां से यहां एक resistance लगा होता है अगर यहां पर भोल्ट मिले यहां पर भोल्ट कहां से आया तो यह credit कॉइल पर छुट दूसरा शिर्ण हो तो उसपर जो मिलता है वही Commerce मिलता हूं मिलता है तो अगर यहाँ पर ब्यूँल्ट मिले यही भूँल्ट कि यहां मिलना चाहिए अगर यहां मिले यहां नहीं मिले तो यहां सेहां लगा कि कराबी ह thé और यही बूर्ट जब यहां से यहां आजाता है यह बोल्ट कहां से आया तर्थिफलेक्शन यह कौल से आया डिफलेक्शन हो कहले कौ। अजब यहां पर फोल्ट के से और नहीं जाहिए और यहीं थे यहां मिले यहां नहीं मिले तो इस रेजिस्टेंस की खराबी होगी और फिर यह वोल्ट यहां से यहां मिलना चाहिए 3.5 वोल्ट अगर यहां मिले वोल्ट लगभग 12 वोल्ट के असपास 12-13 तो यहां मिलना चाहिए अगर यहाँ मिले यहाँ मिले यहाँ नहीं मिले तो यह स्रेजिस्टेंस की खराबी होगी, 3.5 वोल्ट और ये दोने में से कोई भी पूर्जे खराब हो जागे हैं तो उस स्थिति में इस capacitor के negative, negative line से भी कुछ component IC के input से जुड़े होते हैं. इस capacitor का signal passing जो capacitor इसके negative line से देखेंगे कि एक resistance और एक capacitor अब फिर एक resistance input से जुड़ा होता है. तो अगर यह आपका यहां से लगा हुआ है आपका resistance खराब हो जाएगा या यह capacitor खराब हो जाएगा तो उस स्थिति में आपको picture जो है non-linear प्राप्त होने लगा निगेटिव लाइन से लगए हुआ कोई भी component खराब हो जाएगा यहां से हाँ लगा हुआ एक resistance जो कि direct negative, sorry, IC के input पिंस टुड़ा होता है तो इस capacitor के negative line से लगा हुआ यह resistance 40 हो जाएगा तो उस स्थिति में भी आपका picture असमन्न प्राप्त होगा चितर का आधा भाग लंबा हो जाएगा, आधा भाग छोटा हो जाएगा यहां से हाँ लगा हुआ resistance, यह खराब हो जाएगा इस capacitor के negative से लगा हुआ तो चितर का आधा भाग, आधा भाग छोटा हो जाएगा यह capacitor भी खराब हुआगा तो चितर का आधा भाग लंबा होरा आधा भाग छोटा हो जाएगा इस प्रकार से vertical section में लगे हुए component जो है अलग-अलग फंक्शन के लिए लगे होते हैं जिसके बारे में हम लोग आज हम लोग tracing की हैं अगले वीडियो में हम लोग विस्तार पूर्ब की हैं जानेंगे हैं कि vertical section है कि किस से पूर्जी के खराब होने से कौन-कौन से किस प्रकार का फॉर्ट टेवी के स्क्रीन पर देखने को मिलते हैं उसके बारे में जानेंगे तो thank you very much जो आपने इस वीडियो को पूरा वाच कि किया और हम चाहेंगे कि अगर आपने मेरे चैनल्स को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब करें और वीडियो अच्छा लगए तो like करें धन्यवाद